आज खाने में क्या पकाएं? इस वन आप दा मोस्ट कॉमन क्वेस्चन्स फोर एवरी वुमेन घर की सभी मेंबर पूछते हैं कि आज खाने में क्या बना है? सुबह के नाश्टे से लेकर रात के खाने तक हम भहुत सारे हिंदी सेंटेंस का यूज करते हैं तो आज मैं उन में से कुछ का important है जो उनको लेकर आया हूँ आपके सामने आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ चाहे वो breakfast हो, brunch हो, lunch हो, dinner हो या सपर हो खाते पीते समय जो भी हम लोग हिंदी में बोलते हैं जैसे कि आज सबजी क्या बनी हुई है या मेरे सब्जी में नमक कम है या ये कुछ ज़्यादा कडवी है या जो भी sentences हम यूज करते हैं जैसे मुझे थोड़ा पानी दे दो थोड़ा नमक की डिब्बी को पास करना उन सभी के English आज मैं बताने जा रहा हूँ मैं आपका आदित स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल क्रेजी फोर इंग्लिश बाई आदित चैनल पर तो चलिए शुरू करते हैं पहले हम जान लेते हैं breakfast, brunch, lunch, dinner और सबर के बारे में तो breakfast होता है सुबह का नास्ता, brunch होता है सुबह और दोपहर के बीच जो नास्ता करते हैं जो लेट नास्ता होता है उसको हम brunch बोलते हैं उसके बाद आता है lunch दोपहर का भोजन, उसके बाद dinner मतलब शाम या रात का भोजन और सपर, सपर means होता है देर रात का भोजन, जिसे कुछ लोग 12 एक बज़े खाना खाते हैं, तो डिनर जनरली 9 या 10 बज़े मान लिया जाता है, तो सपर देर रात का भोजन बोला जाता है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं, पहुंचते हैं अपनी डैनिंग टेबल पर, जहां बच्चे पूँचते हैं कि भाई आज खाने में क्या बना हुआ है, तो खाने में क्या बना हुआ है, या खाने में क्या है, इसकी इंग्लिश बोलेंगे, what is there in the breakfast or what is there in the lunch or what is there in the dinner or what have you cooked या इसके लब बोल सकते हैं what dishes have you cooked today for lunch या dinner जो भी आपका time हो तो generally answer आता है your favorite aloo या your favorite curry या जो भी आपने बनाया हो आप बोल सकते हैं फिर आप कहते हैं जल्दी से आजाओ बेटा या जल्दी से आजाओ बेच्चों या किसी से भी आप बोल सकते हैं तो आप बोल सकते हैं कि भी खाना परोस दिया गया है the food has been served हरी आप कम, कम fast ऐसे आप बोल सकते हैं अब सब लोग जब खाने पर डाइनिंग टेबल पर बैठ जाएंगे एक साथ तो वहां जितनी भी इंग्लिश बोली जाती है चलिए उसको समझते हैं अभी जैसे बोलना है कि सब्जी में नमक बहुत कम है या सब्जी में नमक थोड़ा जादा है या मेरी सब्जी बहुत जादा चटपटी है या आपको बोलना है कि यह बहुत जादा कडवी है तो इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे यह रहे कुछ sentences सब्जी में नमक कम है तो salt is lesser in the dish या जो भी आपकी सब्जी है उसका नाम ले लिजिए यदे आपको बोलना है कि यह बहुत चटपटी है तो बोल सकते है it's very peppery पीपर होता है तो पैपरी बोल देंगे यदि यह कडवी है तो it's very pungent pungent मैं सोता है कडवार था तीखा और कडवा द़ना इंग्स होता है pungent अभी कोई कहेगा कि मुझे आलू के सब्जी बहुत अच्छे लगती है मुझे चावल बहुत अच्छे लगते हैं या मुझे कोई भी सब्जी जो आपको बूलना है ये सब्जी मुझे बहुत अच्छे लगती है आलू सब्जी रेलिश मी वेरी मच या जो भी पनीर पराठा है तो पनीर पराठा रेलिश मी वेरी मच अब आपको थोड़ा सा नमक चाहिए यदि नमक रखा हुआ है वहाँ पर एक शॉल्ट शेकर बोलते हैं आपको चाहिए या आपको चाहिए सब्जी का रसा दे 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 जे तो इंगलिश में कैसे बोलेंगे अभी कुछ लोग कहते हैं कि मेरा दो रूटीों में दो चापातीों में पेट भर जाएगा तो इंग्लिश में आप बोल सकते हैं तू चपाथीज कें शेशियेट मी या तू चपाथीज है बीन इनफ फो मी अभी मान लिजीए कोई कुछ खाही नहीं रहा है इस्पेसली जब गेस्ट आते हैं गेस्ट आते हैं तो थोड़ा इटिकेट और मैनर में रहते हैं जब हम भी कहीं जाते हैं तो उसे सापसे नहीं खाते हैं तो सामने वाला जो होता है टेंडर हो बोलता है आप तो कुछ खाही नहीं रहे हैं थोड़ा सा और लिजीए आप तो कुछ खाही नहीं रहे हैं इन सबी sentences के लिए आप देख सकते हैं ये मैंने दिये हुए है जैसे आप तो कुछ खाही नहीं रहे हैं तो you are taking little थोड़ा सा और लीजिए have some more तो guest बोलेगा no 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 thank you I am full मेरा पेट भर चुका है please give me some water ये please pass me some water and the food was very tasty ये very delicious जो भी आप बोलना चाहें तो हम लोग अपने guests से बोलते हैं कि आप थोड़ा सा मिठा ले लीजिए लीजिए थोड़ी मिठी चीज भी लीजिए test किजिए तो इसको आप English में कैसे बोलेंगे please have some dessert या please have some sweet dish कुछ लोग मिठी चीजें कम खाते हैं तो वो कैसे मना करेंगे मैं मिठी चीज नहीं खाता हूँ I avoid sweets या I don't take much of sugar और खाना काने के बाद बहुत सा भोजन प्लेट में रह जाता है बच जाता है तो बचा हुआ भोजन को बोला जाता है जूठन English में बोलते हैं leftover food तो English में बोल सकते हैं there is much of leftover food मतलब बहुत सा खाना बचा हुआ है So guys that is it for the video and I hope that you are liking my videos please do subscribe and share this video Yeah one more thing I would like to suggest you if you want some motivation and passive income please do visit fhabits.com Thank you very much thanks for being here You